अभी अंदर जाने के लिए तो सहसा कुछ कहानी गया है, लाइन में बोला गया कि लगिए 12 बजे तक आप लोग को 12 से एक बज जाएगा अंदर जाते जाते है, और डॉकमेंट वेरिफिकेशन साम तक हो पाएगे, तो थोड़ी मसकत करनी पड़ रही है डीवी के लिए हम लो अंदर तो कुछ पसंच चला है क्या बोला जा रहा है क्या नहीं बोला जा रहा है बस टोकन मिलेगा, टोकन मिलेगा, कम मिलेगा अब दिश्क अब तक में पर घंटे से लोग लाइन में खड़े हैं, इनको चाहिए था कि पटनम इतने सारे हैं तो एक दो जगा और सेंटर बना देते डिवी वेरिफिकरशन के लिए तो एक इस इंटर पे सारे अभियर्थि बोला करके परिशानी का होना और आगे सरकार के क्या मनसा है तो सरकार ही जाने सरकार NBC24 देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ अभिशेक BPSC के द्वारा सिख्षक नियुक्ति को लेकर पूरे बिहार में परिक्षा ली गई थी आयसे में अब डॉक्मेंट भेरिफिकेशन करवाया जा रहा है है वह लगी हुई है अभियर्थियों को काफी पर शानी हो रहे दिक्कत हो रही है क्योंकि अंदर अभी तक अभियर्थी कुछ ऐसे हैं जो 3 3 घंटे चार 4 घंट पतना से यह हैं अमित कुटा नमा बहुत परसान है बहुत देर से लाइन में लगे हुए है एक तो इतना धूब भी है नियुद देट लेकिन राल रहता है तो बहुत ज्यादा रहे हैं तो बहुत बहुत ज्यादा आगया आधा काज हो बहुत तो दिक्कता हुए है परशानी तो हो रही है तो कुछ पता ही चला है क्या नहीं बोला जा रहा है बस कराव टोकन मिलेगा कम मिलेगा आप देखते हैं कब तक मिलता जितेंद्र कुमार जितेंद्र परसाने हैं तिन करीव तिन घंड़ा से अब मेरा नाम चंद्र शेकर हुआ अब मैं तो पटना से हूं मेरा घर यहीं है तक्रीवन हम नौ बजे से खड़े हैं आपर जी क्या कहा अभी अंदर जाने के लिए तो सहासा कुछ कहा नहीं गया है लाइन में बोला गया कि लगिए बारा बजे तक आप लोग को बारा से एक बज जाएगा अंदर जाते जाते और डॉक्मेंट वेरिफिकेशन शाम तक हो पाएगे तो थोड़ी मसकत करनी पड़ रही है डीवी के लिए हम लोगों को और आपसे आग रहा है कि आवाज पहुंचाईए अंदर तक कि डीवी का बेवस्ता और थोड़ी अच्छे डंग से किया जाए कि सभी अभियार्तियों को सहूलियत हो कि डॉक्मेंट वेरिफिकेशन को देखते हुए विवस्ता सही तरीके से किजा ऐसे में हजारों हजार कि संख्या में पटना के अने एक जगों से अभियर्थी पहुच गए हैं और काफी परिशानिया जलनी पड़ी है और भी अभियर्थी उनसे भी जुरेंगे बात ऋइस वह उआ हैएक क्या नहीं है अभुट अभी अंदर गया है काफी दिक्कत होए глаз अधि ये आठ वजे से आए हुए है बहुत परिशानी का होना और आगे सरकार के क्या मंसा है तो सरकार ही जाने मिल रहा है उसके बाद इंट्री मिल रहा है जसके बाद आगे मिल दी अंदर जा रहे जिसके बाद वेरिफिकेशन किया जा रहा है इन लोगों का डॉक्मेंट, अभियर्थियों को काफी परिशानिया जिलनी पर रही है, कई घंटों से अभियर्थी खरे हैं, ऐसे में महिला अभियर्थी भी खरी है, और उनको ही परिशानिया जिलनी पर रही है, देखने बाली बात यह होगी कब तक होता है document verification ऐसे में कई अभियर्थी ऐसे हैं जो लाइन में खरे हैं तिन-तिन घंटा हो गया चार-चार घंटा हो गया लेकिन अभी तक इल्ट्री नहीं मिला है क्योंकि सुबह सही अभियर्थी आपने सुना है कहीं विपीएस्टी को विभाग को अच्छे से व्यवस्था करनी चाहिए थी या और भी सेंटर बना देना चाहिए था लेकिन एकी सेंटर है पतना जिला का जिसमें अभियर्थियों को काफी परशानिया हो रही है और वितमाम ख़वरों के नहीं प्रिया हो रही है और भी सेंटर है वितमाम से सेंटर है था ख़वरों को अचम के विपा को शीयों को अष़ा है है